पंजाब कॉंग्रिस में इंडिया गट चोड का विरूद करने वाले कॉंग्रिसियों पर सीम भगवत्मान ने गुरुबार को तंज कसा सीम भगवंत्मान ने प्रेस कॉंफरेंस में कहा की मेले में अम्रूद को कौन पूचता है यह सुनने के बाद इंडिया का विरोत करने वाले कॉंग्रिसी भड़क गए कुछ ही गंटों में पंजाब के पूर्व उपमख्यमंतरी सुखजिंदर रंधावा ने ट्वीट कर सीम को जबाब दे दिया मतादे सुखजिंदर रंधावा ने अपने ट्वीट पर कहा भगवंतमान जी गरीवों का फल अमरूद ही है लेकिन आप अब आम नहीं रहे अब आप चीकु और सीता फल खाने वालों में शामिल हो गए हैं लेकिन याद रखें कि पंजाबियों ने सीता फल खाने वालों के साथ क्या किया था याद रखें कि कभी कभी अमरूत का एक बीच भी पेट में दर्द पैदा कर देता है ये पहली बार नहीं है जब सीम भगवन्तमान और सुखजिंदर सिंग रंधावा एक दूसरे के आमने सामने हुए है इससे पहले दोनों के बीच गैंगिस्टर मुक्तार अंसारी के जेल खर्चे को लेकर सिहासी जंग शुरू हो गई थी जो काफी लंबी चली थी मुक्यमंतरी ने अंसारी पर खर्च किये गए 55 लाक रुपे पूर मुक्यमंतरी कैप्टन अमरिंदर सिंग और सुखजिंदर रंधावा से वसूलने के आदेश तक दे दिये थे इस बीचे सुखजिंदर रंधावा ने तंज कस दिया था कि मुक्यमंतरी खापी कर बयान देते हैं